तो hello friend, welcome to my YouTube channel. तो आज की वीडियो हम बात करने वाले कि आप अपने लिए 2022 के अंदर कोई फ़ोन परचेज़ करना चाहते हैं, यानी कि आप एक smartphone परचेज़ करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आप ज़रूर एंड तक देखिए। मैं आपको इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि आप अपने लिए कोई फ़ोन अगर परचेज़ करते तो आपको उसके अंदर क्या क्या चीज़ें जो देखनी चाहिए, जो आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि हम कभी भी जो कोई फ़ोन परचेज़ करते तो हम बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज रहते हैं कि हम अपने फ़ोन में क्या देखें, क्या पहले देखें, क्या नहीं देखें। तो इस वीडियो में आपको मैं सारी चीज़ बताऊंगा आपको अपने फ़ोन के अंदर क्या क्या देखना है। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बेल को ऑल करना। चलो तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, जब भी आप अपने लिए कोई फ़ोन परचेज़ करते हैं तो सबसे पहले आप अपने लिए एक लिस्ट बना लें, यानी कि उस लिस्ट के अंदर आप वो सारी चीज़ें लिखिए जो आपको फ़ोन के अंदर चाहिए। क्योंकि हम जब भी कोई फ़ोन परचेज़ करते हैं तो हम किसी न किसी पर्पज़ से अपने लिए फ़ोन परचेज़ करते हैं। कोई अपने लिए गेमिंग के लिए फ़ोन परचेज़ करता है, किसी को वीडियो बनाने का शौक़ होता है, या किसी को मल्टीटास्किंग करनी होती है अपने फ़ोन में। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कि आपको अपने फ़ोन के अंदर सबसे ज़्यादा क्या चीज़ें करनी है, तो उसके अकॉर्डिंग अपने लिए एक लिस्ट बनाएं, ताकि जब भी आप अपने लिए कोई फ़ोन परचेज़ करना चाहिए, अपने लिए कोई फ़ोन चूज़ करें, तो आपको आसानी हो अपने के लिए एक बेस्ट फ़ोन परचेज़ करने के लिए। और जो हम सेकंड बात करने वाले, वो हम बात करने वाले डिस्प्ले के बारे में। आप अपने लिए कभी भी फ़ोन परचेज़ करते हैं तो डिस्प्ले को ज़रूर देखिए, क्योंकि डिस्प्ले भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। डिस्प्ले के अंदर हमको सारी चीज़ देखने को मिलती है। अगर हम गेमिंग करते हैं या वीडियो देखते हैं या कुछ भी हम करते हैं तो सारी चीज़ हमारे डिस्प्ले से ही जुड़ी होती है। तो डिस्प्ले भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आपको अपने हिसाब से जैसे डिस्प्ले चाहिए हो, चाहे आपको बड़ी डिस्प्ले चाहिए या मीडियम डिस्प्ले चाहिए, तो आप उस पर भी ध्यान दें। साथ ही साथ डिस्प्ले की क्वालिटी पे भी ध्यान दें, यानी कि आपको किस टाइप की जो डिस्प्ले देखने को मिल रही है, वो सुपर एमोलेड है या एलसीडी पैनल है या जिस तरह की डिस्प्ले, उस पर भी आप ज़रूर ध्यान दें। अगर आप पंद्रह हज़ार से ऊपर का फ़ोन परचेस करते हैं तो आप हमेशा ध्यान दें कि वो एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले वाला ही फ़ोन हो। इसका बेनिफिट ये होगा कि आपको उसके अंदर जो कलर है वो काफ़ी अच्छे दिखेंगे, वो काफ़ी आउटडोर विजिबिलिटी उसकी काफ़ी अच्छी होती है। साथ ही साथ उसके काफ़ी सारे बेनिफिट भी होते हैं। अगर आपको एलसीडी पैनल मिल रहा है तो आप उसके अंदर एक चीज़ देखें कि वो उसका जो रिफ्रेश रेट है वो 90 हर्ट्ज या उससे ऊपर का ही होना चाहिए, तब जाके आप अपने लिए पंद्रह हज़ार के ऊपर वाले फ़ोन में एलसीडी पैनल ले सकते हैं, अगर उसका रिफ्रेश रेट ज़्यादा है। यानी कि अगर आपको 90 हर्ट्ज से ऊपर का रिफ्रेश रेट मिलता है तो ये आप अपने के लिए एलसीडी पैनल ले पंद्रह हज़ार से ऊपर। साथ ही साथ एक चीज़ और बताऊँ, अगर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल रही है और उसका जो रिफ्रेश रेट है वो सिक्सटी हर्ट्ज भी है, तो भी आप अपने लिए सुपर एमोलेड वाला पैनल ही लें। क्योंकि जो अगर एक तरफ सुपर एमोलेड वाला सिक्सटी हर्ट्ज डिस्प्ले रखते हैं और दूसरी साइड अगर हम एलसीडी पैनल 90 हर्ट्ज वाला डिस्प्ले रखते हैं तो दोनों में हमको कुछ ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलेगा। तो कोशिश करें कि जब भी आप पंद्रह हज़ार से ऊपर का फ़ोन परचेज़ करें तो एक सुपर एमोलेड वाली डिस्प्ले ही अपने लिए परचेज़ करें। और जो नेक्स्ट है वो है रेजोल्यूशन के बारे में। आप अपने लिए अगर दस हज़ार से ऊपर का फ़ोन परचेज़ करते हैं तो आप अपने लिए हमेशा कोशिश करें कि फुल एच डी प्लस वाला रेजोल्यूशन वाला ही फ़ोन हो। उसका बेनिफिट ये होता है कि आजकल हम फ़ोन में ही बहुत चीज़ें करते हैं, यानी कि हम गेमिंग हो गई या हमको कोई सीरीज़ देखनी है या हमको यूट्यूब वगैरह, हम काफ़ी ज़्यादा जो टाइम अपने फ़ोन के ऊपर ही स्पेंड करते हैं। तो हमको कोशिश करनी कि हमको फुल एच डी प्लस वाला फ़ोन अपने लिए परचेज़ करें। इसका बेनिफिट ये होगा, जितनी अच्छी रेजोल्यूशन होगा आपको उतनी ज़्यादा अच्छे कंटेंट देखने को मिलेंगे फ़ोन के अंदर। तो कोशिश करें कि आप दस हज़ार से ऊपर के अगर फ़ोन परचेज़ करते हैं तो उसकी जो पिक्चर क्वालिटी है फुल एच डी प्लस में ही होनी चाहिए। और जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है प्रोसेसर के बारे में। आप अपने लिए कभी भी कोई फ़ोन परचेज़ करते हैं तो प्रोसेसर के ऊपर ध्यान ज़रूर दें, क्योंकि हम अपने फ़ोन के अंदर जो भी काम करते हैं, कोई भी एप्लीकेशन यूज करते हैं या गेमिंग करते हैं, कुछ भी चीज़ करते हैं, वो सारी चीज़ हमारे प्रोसेसर पे डिपेंड होती है। आपका प्रोसेसर जितना अच्छा होगा, यानी कि जितना लेटेस्ट होगा, आपको उस स्पीड उतनी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलेगी। अगर आप अपने लिए कोई भी फ़ोन परचेज़ करना चाहते हैं तो आप ये देखिए जो आपके फ़ोन के अंदर जो प्रोसेसर है वो लेटेस्ट से लेटेस्ट हो, यानी कि नए से नया प्रोसेसर देखने को मिले। अगर आप थोड़ा बहुत पुराना प्रोसेसर देखते हैं तो कम से कम वो तीन से छः महीने ही पुराना प्रोसेसर होना चाहिए। अगर इससे पुराना अगर आपका फ़ोन का प्रोसेसर होता है तो आपका फ़ोन कुछ ही महीने बाद, यानी कि तीन चार महीने बाद आपको देखेंगे आपकी जो फ़ोन की स्पीड है वो कम हो जाएगी। तो इसलिए कोशिश करें कि आप लेटेस्ट से लेटेस्ट प्रोसेसर देखें ताकि आपको इस फ़ोन की जो स्पीड है वो कंटिन्यू आपको डेढ़ दो साल तक आपको सेम स्पीड में देखने को मिलती रहे। तो नेक्स्ट बात करने वाले हैं फाइव जी या फोर जी के बारे में। हमारे माइंड में कन्फ्यूजन रहता है कि हमको एक फाइव जी फ़ोन लेना है या फोर जी फ़ोन लेना है। अगर हम बात करें 2022 के बारे में तो 2022 में हमको एक फाइव जी फ़ोन ही अपने लिए परचेज़ करना चाहिए, क्योंकि 2022 के एंड से पहले हमको इंडिया में फाइव जी देखने को मिलने वाला है। तो आप अपने लिए अगर फ़ोन परचेज़ करने जा रहे हैं, अगर वो फ़ोन पंद्रह हज़ार से ऊपर का फ़ोन है तो आप कोशिश करें कि वो आपको फाइव जी फ़ोन ही है। इसका बेनिफिट आपको ये है कि इंडिया में इन फ्यूचर अगर आपको फाइव जी देखने को मिलता है तो आपको अपना फ़ोन अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने जो फ़ोन परचेज़ किया आप उसी के अंदर फाइव जी का यूज़ कर पाएंगे। और जो नेक्स्ट बात करने वाले हैं वो हम बात करने वाले हैं बैटरी के बारे में। हम अपने फ़ोन के प्रोसेसर पे ध्यान देते हैं, डिस्प्ले पे ध्यान देते हैं, उतने इंपॉर्टेंट हमारे लिए बैटरी भी होती है, क्योंकि हमारा जो सारा काम है बैटरी के ऊपर ही डिपेंड होता है। बैटरी जितनी अच्छी होगी, यानी कि जितनी ज़्यादा चलेगी, हम उतना ज़्यादा फ़ोन यूज़ कर पाएंगे। तो आप इस पर भी ध्यान दें। अगर आपका यूज़ ज़्यादा है, अगर आप अपने फ़ोन को डेली दस बारह घंटे यूज़ करते हैं तो आप अपने लिए एक हैवी बैटरी वाला फ़ोन देखें। छः हज़ार या सात हज़ार एम एच वाले बैटरी वाले फ़ोन भी आपको मार्केट में देखने को मिलते हैं। बट अगर मेरी बात मानो तो आप साढ़े चार से पाँच हज़ार एम एच वाली बैटरी वाला ही फ़ोन देखें। इसका बेनिफिट आपको ये होगा कि आपकी बैटरी साढ़े चार से पाँच हज़ार रहेगी तो आपका जो फ़ोन है थोड़ा स्लिम होगा, थोड़ा लाइट वेट होगा। अगर आपकी फ़ोन की बैटरी छः हज़ार या सात हज़ार एम एच वाली बैटरी है तो आपको थोड़ा फ़ोन बल्कि फ़ोन जाएगा, थोड़ा आपको कैरी करने में ऐसा कुछ लगेगा कि आपने कुछ हैवी चीज़ कैरी करी हुई है। कम बैटरी वाला फ़ोन भी आपका आठ से दस घंटे ईज़िली चल जाता है। अगर आपको ज़्यादा ही लगता है कि अब मेरा ज़्यादा यूज है तो अपने लिए एक ऐसा फ़ोन देखिए जो फास्ट चार्ज होता हो, यानी कि उसका जो वॉट है वो कम से कम तैंतीस वॉट वाला चार्जर हो, ताकि अगर आपका फ़ोन बाहर रखने के बाद डाउन होता है तो आप उसको चार्ज कर पंद्रह से बीस मिनट भी चार्ज करें तो आपका फ़ोन इतना कंटिन्यू चार्ज हो जाएगा कि आपको तीन से चार घंटे कंटिन्यू यूज़ कर पाएंगे। तो आप अपने लिए जब फ़ोन परचेज़ करें तो बैटरी के ऊपर भी ध्यान दें और साथ ही साथ कोशिश करें कि आप अपने लिए एक फास्ट चार्जर वाला फ़ोन भी अपने लिए परचेज़ करें। तो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर जितनी भी चीज़ें बताई है, आप अपने लिए अगर फ़ोन परचेज़ करना चाहते हैं तो इन चीज़ों को फॉलो करें तो आप अपने लिए एक अच्छा फ़ोन परचेज़ कर सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लेना। तब तक मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.